प्रिये विद्यार्थियों जैसा कि आपने अब तक वीडियो देख लिये होंगे और दिवेदियों के समस्त कव्यों का ध्यान हमने कर लिया है अब हम एक बात हमने शुरुवात में पड़ी थी कि जब खड़ी बोली को कव्य धारा में प्रमुष्थान दिया जाने लगा और पीछे से कव्या के अंदर ब्रज भासा का प्रचलन है वो लंबे समय से कम से कम पूरे मध्यकाल से ही चला रहा था और इस प्रकार की जो लंबी परंब्रह है उसको यूं नहीं छोड़ा जा सकता इसलिए दो कवी ऐसे थे जो दिवेदी यूग में इस प्रकार के खड़ी बोली कि ऐसा धान महता प्रतिष्ठापित हो जाने के बावजूद भी प्रज भासा में रचना कर रहे थे उन दो कवियों के नाम है जगनाह दास रत्नाकर और सत्यनान कवी रत्न एक प्रस्ण यहां से कभी कभी पूछा जाता है तो इस वीडियो में उन्हीं दो पे तो वीडियो तो बहुत पुराना है साइद यह अगस्त का होगा जब इससे पहले परिक्स्यास थकी बड़्यास थकी तो होने के बाद तो वह पुराना वीडियो मुझे इसमें तारिक डालने चाहिए थी या तुम उसमें तारिक डाल दूँगा आज उसको एडिट करके उसके सीर्षक में आप थोड़ा साइध्यान रखें कि मेरा इसमें था नहीं क्योंकि अगर ऐसा फोन आ गया तो और भी विद्यारती ने उसको देख दिया होगा तो आप थोड़ा उसको देख लिए उसको कब साइध उसके निचे को डेट वगरा ऐसा आती होगे नहीं हाती तुम उसको एडिट करके डाल दूँगा जगन्हा दास रतना करके बात करें बच्चन संग इसके बारे में काफी बहुत अच्छी बात लिगते हैं और वह यह कहत आतवर्स में राजनिती की भासा हो चैए अंदोलन की भासा हो चैए वह उसमें अदालतों की भासा भी खड़ी बोली बनाए जाए मूमेंट चल रहा था फोर्ट विलियम कोलेज की स्थापना हुई थी उसके बाद में भासा को लेकर बहुत सारी बात चीद हुई जागरती हुई पत्रकाइं बनाए गई आंदोलन खड़े हुए और एक मिशन के रूप में यह काम किया गया लेकिन इस परकार के दोर में भी ब्रज भासा में बने रहना और यूं बना रहना कि उसकी कोई चर्चा है कवीता तो इस इसमें खड़ी बोली के अलावा भी भोजपूरी कवी में भी लिखी गई जैसे मैंने आपको बताया था हीरा डॉम की अच्छूत की शिकायत कवीता है लेकिन इस परकार से जगन्हा दास रतना कर वह बहुत प्रसिद्र है तो एक बड़ी बात होगी इस कवी में जो इस कवी ने इस परकार के खड़ी बोली के दोर में भी ब्रज भासा को जिंदा रखा और हलाकि ऐसा माना जाता कि खड़ी बोली के समर्थकों के इन्हों ने हठी और मुरक कहा था तो यह उनका एक प्रकार से खड़ी बोली के विरुद्ध एक भाव दरसाता है लेकिन फिर भी इनका उधव सतक काव्य संग्रह उसकी चर्चा हर ह हिंदे साहिते के इतिहास में आवशक रूप से पाई जाती है तो ऐसी कौन सी बात इसमें थी तो वो यह कहना चाहती है कि इनके भाव और शिल्प विधान दोनों ही उच्छ कोटी के थे और ब्रज भासा चाये पुराने समय से लंबी चली आ रही हो लेकिन असल में अगर क कोई कवी उसी प्रकार का पिष्ट पेशन करता जो रिती काल से चला आ रहा था ठीक वैसा ही लिगता तो यह उधव शतक इतना चर्चित नहीं होता जगना दास रतना कर अपनी कव्य भासा भले ही पुराने धर्रे के लिए बैठे हो लेकिन उधव शतक में एक नया प्रका का एक हम कह सकते हैं कि यहां जो राधा है वो लोक सेविका है और कृष्ण का रूप भी लोक कल्यानकारी है दिव्य नहीं है तो इस प्रकार की बाते हमने देखी है तो असल में उन्होंने अपने कव्य का विशे है उसकी जो भाव भूमी है वह नए और आधुनिक्स्तर के कारण ये भ्रच्भावसा की महरति भ्रच्भावसा के प्रकार से हम कैसे कि सट्क परक्ष धर्वणे रे खड़ी बोली कि इस प्रसिद्धि दोर में वे की इनकी दो उब्रज भासा की अंतिम रचना माने जाती है उद्व सतक की चर्चा हमने भ्रमर गीत सार की अंतर गीत की तीसलिए मैं जादा चर्चा यहां पर करूंगा नहीं वहां पर बात हो गए और इसको यहाद करें इसके गंगावतरन हरी रतना कर भी रतक्रहन की भी हर्जान होई आज तक की सबसे प्रामाणिक जो ठीका है वह जगर नहां दासर रतना गर sı और को वास्त provocれた सेकंड्रेट में विध्यार्थ पढ़ाता हूं इससे अर्थ करता हूं तो एक-एक दो है कि दो तीन तेन आर्थ और बहुत अच्छे तरीके से उसकोणों ने दिया है तो जो ये भी समसामे कवीता के कवी रहे और इन्हों ने ब्रज भासा में भी ऐसी कवीता हैं लिखी हालाग इनकी कुछ कवीता हैं खड़ी बोले भी आपको में लेगे लिए यहां प्रदान ने ब्रज भासा का हैं तो इन्हों ने अपने कव्या में इस प्रगार की कवीता हैं परदे तुरंग में दो रचना संक्लित हैं प्रेम करी वो भ्रहमर दूद का पेक्षा करत थोड़ा सा तुलनात्म का धेर हमने भ्रहमर गीत परंपरा में सूर्दास या बगति कृष्ण मगति कावे के अंत में हमने किया था तो आपके उर्षक रचना का नामयाद रखें हरिशस मेकाले की लिखी पुस्त का उसका हिंदे नवाद किया रामतिरित और मालती मादव का अनवाद ने ब्रजभासा में किया समसामे कविताओं के कवी रहें यह आप तोड़ा से इसको द असर में जगन नादास के द्ना करम कवय शायशस्त्री तत्वों का अधिक समम्स है इसलिए उनका यहां वरत्व में ब्रफभ नवीक कालय का समनभी 수riam नार्शिक सिभा और लेकर ब्रहमर्ध है वो काफी अनेग सामाजिक मुद्दों को लेकर वह लोत Child Hershosa आता है अनेक समाजिक मुद्दों में नई सोच और नई विचार धर रहे चाहिए नारी सिक्ष्या होचे कुछ और हो चाहिए समाज से राष्टिय था कि भावना हो तो कुल मुद्दा उनके भी यहां भी कृष्ण और राधा और गोपियार वो भ्रहमर गीत है ब्रहमर दूत कि गई है इसके लावा हम इस काल में अगर एक तीसरे कवी की बात करें हालंकि कभी की रूप में इतने प्रसिद्र नहीं हुए जितने इतिहांसकार और आलोचक के रूप में निबंदकार के रूप में हुए अचारी राम चंद्र शुक्ल है उन्होंने एक पुस्तक का अन चर्चा भी इसमें हुई थी एक पूरा का पूरा प्रस्न आये था साथ सत्य करतने ऐसे करके आये था मुझे याद नहीं अब तो यह ब्रद्यवेदियों का ब्रजभासा कभ में यहां से एक प्रस्न बारी-बारी से पूछा जाता है जो जगन्ना दास रतना करके बारे में की पूछा जा रहा हो चाव रिष्टर के बारे में पूसा जा रहा हो जांदा अधियों कि एक मांगी ये यह हम प्रस्न पत्र को हल कैसे करें आज आधिय ॉडियो बनाऊँ जिसमें आप प्रस्न में करने को लेकर समझेंगे तो मैं यह कहना चाहता था आपको कम्म्निटी म में डाल दूँगा आप कि प्रस्वन पत्र को हल करते हैं आपके सामने कौन-कौन सी समझ्षय आती है वह आप टिपनी करें ताकि मैं मेरे मंद से बताऊंगा लेकिन जाहिर सी मुझे लगता है कि प्रेशन पत्र को हल करने में आपके सामने जो समस्य हाती उसको डिटेल से आप रसम के रूप में टिक पड़ी में लिखें तो आप कम्यूटि में लिखती है चाहें यहां पर वीडियो के निचे लिखतें चाहें तो मुझे सब्सक्राइब कर दें किस प्रकार की समय से आपको आ रही है नंबर आपको सामने शुरुआती स्लाइड में दिखाई दे जाती तो फिर मैं एक ऐसा वीडियो डालूँगा जिसमें आपके प्रस्नों कित्तर होंगे मेरी बात होगी तो उसमें क्योंकि असल में स्कूल आत करुएंगा फर्स्टेब्स प्रकार पास्तर को हल कर सकते हैं ताकि हमें दो तेन स्कूल करने के तारीकों को लिकर हो अप अपनी जो भी समस्या है जो भी आपको दिक्ते आती है आप तक जो आपने मैसूस किया आज तक कव तक वाफिश में टिपणि कर बता सकते हैं